Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी, लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए एक और हैशटैग BeBold की वीडियो। आज हम बात करने वाले हैं लेस्बियंस के बारे में और बहुत कुछ मैं डिस्कस करने वाली हूं इसके अराउंड। तो बने रहिए इस वीडियो में, देखिए इसे एंड तक। पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, या फिर किसी और टॉपिक के बारे में आप चाहते हो मैं डिस्कशन करूँ तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। आइए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो lesbian वो लड़कियां होती हैं जो लड़कों की तरफ अट्रैक्टेड ना फील करके दूसरी लड़की की तरफ अट्रैक्टेड फील करती हैं। बहुत सारे लोग अभी भी ऐसे हैं जो इस चीज़ को मेंटल प्रॉब्लम समझते हैं या फिर वेस्टर्न कल्चर से हम इन्फ्लुएंस हो रहे हैं ऐसा समझते हैं, जबकि असल में ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत टाइम से ये चीज़ें हैं, एग्जिस्ट करती हैं। वो बात अलग है कि रिकॉग्निशन नहीं मिला, लोग खुल के सामने नहीं आते थे। Lesbian होना, गे होना, ट्रांसजेंडर होना या फिर अपने आप को अपनी बॉडी में नॉर्मल फील ना करना। जैसे एक लड़की है तो वो खुद को लड़का जैसे आइडेंटिफाई करती है, या एक लड़का है तो वो खुद को लड़की जैसे आइडेंटिफाई करता है। ये कम्प्लीटली नॉर्मल चीज़ें हैं और बहुत टाइम से ये चली आ रही हैं। लेकिन वही वाली बात है कि ज़्यादा अवेयरनेस नहीं थी, लोग शर्माते थे। और कितनी बार ऐसा होता था कि अगर जैसे कोई lesbian लड़की है, उसे अंदर से पता है कि मैं lesbian हूँ, मैं अट्रैक्टेड हूँ किसी लड़की से, लेकिन बिकॉज घर वालों के प्रेशर में आके या फिर समाज क्या कहेगा या फिर अभी ये चीज़ें ओपन नहीं कर सकते या यही सोच के कि मुझ में कोई प्रॉब्लम है, आउट नहीं करती थी ये चीज़ें और उनकी शादी एक मेल से करा दी जाती थी। तो साथ में रह तो रहे हैं लेकिन फीलिंग है बिल्कुल ज़ीरो। आपस में सेक्सुअल इंटरकोर्स भी हो रहा है लेकिन अंदर से मन है बिल्कुल ज़ीरो, कोई फीलिंग नहीं। जस्ट बिकॉज आपकी ड्यूटी है, आपकी शादी हुई है तो आपको बिस्तर पे अवेलेबल रहना है अपने पार्टनर के लिए, सिर्फ उस नाम का रिश्ता होता था। बहुत सारे लोग ये भी बोलते हैं कि क्या lesbian की अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है या शादी होती है तो क्या वो बच्चे पैदा कर सकते हैं? ऑफ कोर्स, वो उनका शरीर पूरा एक लड़की का ही है, उसमें कोई भी चेंजेस ऐसे नहीं होते कि ऐसा कुछ चेंज है, लड़की जैसी नहीं है, लड़की की ही बॉडी होती है, पीरियड्स भी आते हैं। सेक्सुअल इंटरकोर्स अगर एक मैन के साथ होगा तो माँ भी बन सकती हैं। बस इसमें फ़र्क इतना ही है, जैसे कि अगर मेरी वीडियो देखने वाला कोई एक लड़का है और आपका इंटरेस्ट अगर कोई लड़की है, ठीक है, एक लड़का लड़की वाला रिलेशन आप रखना चाहते हो, लेकिन वहीं आपकी शादी या आपका सेक्सुअल इंटरकोर्स किसी दूसरे लड़के के साथ करा दिया जाए, आप वहाँ पे प्रेजेंट तो रहोगे, आपकी बॉडी वो चीज़ करेगी तो, लेकिन आप अंदर से फील नहीं करोगे। आपको ऐसा ज़बरदस्ती सा फील होगा, घिनौना फील होगा, फीलिंग्स नहीं आएंगी कुछ भी, और बस मन करेगा कि ये चीज़ ना हो मेरे साथ, है ना। वैसे ही एक लड़की जो कि एक लड़के में इंटरेस्टेड है और उसको बोला जाए कि तुम दूसरी लड़की के साथ मेकआउट करो या उसके साथ सेक्सुअली इन्वॉल्व हो, तो जैसे उसको कुछ फीलिंग नहीं आएगी या उसका मन नहीं करेगा, सेम ऐसा ही lesbian के साथ होता है कि अगर उसकी शादी ज़बरदस्ती या उसकी बिना मर्ज़ी के एक लड़के के साथ हो जाती है, एक आदमी के साथ हो जाती है, तो वो वहाँ पे प्रेजेंट तो होगी, इंटरकोर्स सक्सेसफुली होगा, बच्चे भी पैदा हो सकते हैं, बट अगेन उसको कोई फीलिंग नहीं होगी, वो कभी खुश नहीं रह सकती। अम, ये सोच सोच के कि वो अंदर से lesbian है, वो लड़कियों की तरफ अट्रैक्टेड है। तो I hope मैंने ये चीज़ क्लियर कर दी हो यहाँ पे। इसके बाद बहुत सारे लोग ये भी बोलते हैं कि अगर lesbian जो एक लड़की लड़की का आपस में अफेयर होता है तो वो आपस में इंटरकोर्स करते कैसे हैं, क्या करते हैं एक लड़की लड़की आपस में। तो देखिए, सिर्फ पेनिट्रेशन के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो एक लड़की को सेटिस्फाई कर सकती हैं। टचिंग, किसिंग, मेकआउट करना और फोर प्ले करना। उसके बाद प्ले में भी आप सेक्स टॉयज़ यूज़ कर सकते हो, आप अपने बॉडी पार्ट्स ओरल सेक्स कर सकते हो, फिंगर सेक्स करना, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिससे वो एक दूसरे को सेटिस्फाई भी कर सकती हैं, एक दूसरे का साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो ऐसे ही वो लोग करते हैं। इसके अलावा अगर दो लड़कियां आपस में शादी हो जाए तो वो लीगल है अभी, लेकिन एक lesbian कोई किसी बच्चे को गोद नहीं ले सकती, अभी ये चीज़ लीगल नहीं हुई है इंडिया में, बहुत सारे और कंट्रीज़ में हो सकती है, लेकिन वो एक साथ रह सकते हैं लिव इन में भी और एक साथ वो शादी भी कर सकती हैं दो लड़कियां। अभी ये इंडिया में कम्प्लीटली लीगल है। अगर कोई lesbian चाहे कि वो बच्चा पैदा करना चाहे तो वो किसी स्पर्म डोनर का यूज़ करके प्रेग्नेंट भी हो सकते हैं और अपना बच्चा पैदा कर सकते हैं। अब lesbian में भी बहुत सारे ऐसी फीमेल होती हैं जो खुद को लड़की जैसा ही रखती हैं और लेकिन बस उनके इंटरेस्ट जो है वो लड़की में होता है। वहीं कुछ ऐसे भी होते हैं जो कि खुद को लड़का जैसा फील करती हैं, छोटे बाल करके रखना, लड़कों जैसे कपड़े पहनना, पैंट शर्ट वगैरह पहनना, मतलब उनका मोस्टली गेटअप जो है वो लड़कों जैसा होता है और लेकिन वो होते lesbian हैं, वो लड़कियों में ही इंटरेस्टेड होते हैं और कहीं ना कहीं वो खुद को लड़का जैसा मानते हैं। तो कुछ lesbian आपको ऐसे भी दिख जाएंगे। और एट the end मैं यही बोलना चाहूँगी कि ये कोई मेंटल प्रॉब्लम नहीं है, ये कम्प्लीटली नॉर्मल है। और I think जब लीगली ये चीज़ अभी प्रूव हो चुकी है, लीगली उनको अधिकार दे दिए गए हैं, तो हम लोग कोई नहीं होते कि किसी को ये चीज़ में बोल के रोकें कि तुम पागल हो, तुम वेस्टर्न कल्चर से इन्फ्लुएंस्ड हो, या फिर तुम मेंटली तुम्हें कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से तुम ऐसा कर रहे हो। अरे जिसको जैसे रहना है, जिसके साथ रहना है, उन्हें रहने दीजिए, जब तक कि वो आपके पर्सनल स्पेस में कोई आपको नुकसान नहीं पहुंचा रहा, आपको उससे क्या फ़र्क पड़ता है। पिछले एक वीडियो में मेरे पास ये भी क्वेश्चन आया था कि मैम कहना बहुत आसान है, अवेयरनेस लाना बहुत आसान है और ओपननेस होनी चाहिए, एक्सेप्टेंस होनी चाहिए, सब कुछ ठीक है, लेकिन क्या अगर कल को आपकी बच्ची बड़ी होके आपको बोलेगी कि उसको ऐसा कुछ करना है तो आप क्या उसको सपोर्ट करोगे? ऑफ कोर्स मैं करूँगी, क्योंकि जैसे आप हो वैसे आप हो, और कोई सपोर्ट करे या ना करे, मेरे सपोर्ट ना करने से भी वो कुछ चेंज नहीं हो जाता और हमारे सपोर्ट करने से कुछ नहीं हो जाता, जस्ट बिकॉज उनको एक सपोर्ट मिल जाता है ना। तो जो जो जैसा है, जैसा उसको ऊपर वाले ने पैदा किया है, भेजा है, जैसा उसका जो भी सेक्सुअल ओरिएंटेशन है, वो खुद को कैसे देखता है, वो कुदरती है, वो कुदरत ने उसे दिया है, उस पर हमारा कंट्रोल नहीं है। तो अगर या तो आप उसको सपोर्ट कर सकते हो या फिर उनको ट्रॉल कर सकते हो या फिर उनको नीचा दिखा सकते हो, उनकी बेइज्जती कर सकते हो। सो इट्स ओके कि अगर या तो आप न्यूट्रल रहो, ना सपोर्ट करो, ना डिग्रेड करो, या फिर सपोर्ट ही कर लो। किसी को बुराई करने से, किसी पे लांछन लगाने से, किसी पे टॉन्ट मारने से क्या जाता है? क्यों किसी को मेंटली हमें और टॉर्चर करना है जब वो पहले से ही इन सब चीज़ों से गुजर रहा है? तो हो सकता है उसे सपोर्ट करके हम पॉजिटिवली उसकी लाइफ पे कुछ इम्पैक्ट छोड़ पाए। तो किसी की मुस्कुराहट का कारण बनिए, ना कि किसी के आंसुओं का, है ना। तो चलिए इसी नोट के साथ मैं इस वीडियो को ख़त्म करती हूँ। लाइक करना ये वीडियो पसंद आई हो तो शेयर करना और मेरे चैनल पर बने रहने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलिए मैं चलती हूँ, मिलूंगी अगले वीडियो में। Bye bye, take care.